दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों देश भर के लाखों पेंशन भोगियों और सीनियर सिटीजन के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। साथ ही साथ महंगाई भत्ता और फिक्स मेडिकल अलाउंस की खबर को जानेंगे, साथ ही साथ एरियर की खबर को जानेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप इस वीडियो को अपनी तरफ से लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों पहली बड़ी खबर की ओर चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, पहली बड़ी खबर आ रही है, सीनियर सिटीजन को बहुत ही बड़ा तोहफा मिला है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि रेलवे ने सीनियर सिटीजन को दिया शानदार तोहफा। सीनियर सिटीजन अगर बीमारी से पीड़ित है या उनको कोई रोग है, जैसे किडनी का रोग या कोई अन्य रोग है या कैंसर का रोग है, तो ऐसे में अब उनको रेलवे किराए में 75 परसेंट तक टिकट में छूट दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर आ चुकी है कि सीनियर सिटीजन को शानदार तोहफा मिला है। अगर बीमारी से ग्रसित सीनियर सिटीजन को अब रेलवे में किराए में 75 परसेंट तक छूट दी जाएगी। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है, एसबीआई ने लाखों पेंशन धारकों को दिया शानदार तोहफा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि एसबीआई ने अपने ग्राहकों के लिए एक नई सर्विस की शुरुआत की है। अब आपको बैंकों में पासबुक ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अब आपका सारा काम आपके आधार कार्ड से ही हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, एसबीआई ने एक इंपॉर्टेंट सर्कुलर जारी करके कहा है कि अब सभी काम आपके आधार नंबर से ही हो जाएंगे, आपको पासबुक की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है, पेंशन धारकों को केंद्र सरकार ने दिया शानदार तोहफा। जी हाँ दोस्तों, केंद्र सरकार ने सर्कुलर जारी करके कहा है कि सभी डिपार्टमेंट और बैंकों से कहा है कि पेंशन भोगियों का काम सही समय पे किया जाए। अगर पेंशन भोगी ऑफिस में या बैंक में आते हैं तो उनके साथ अच्छा व्यवहार किया जाए, आदर के साथ उनको बैठाकर उनकी बातों को सुना जाए, उसका निराकरण किया जाए। अगर पेंशन भोगी को कोई फॉर्म भरने में तकलीफ हो रही है तो कर्मचारी अधिकारी उस फॉर्म को बिना शुल्क लिए भरेंगे। बैंकों में पहले पेंशन भोगियों सीनियर सिटीजन को वरीयता दिया जाए, ज़्यादा देर तक उनको ना बैठाया जाए। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है, इलाहाबाद हाईकोर्ट के बाद पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने बहुत ही बड़ा फैसला दिया है, जिसमें कहा है कि retirement_benefit को रोकना अवैध ही नहीं बल्कि पाप है। जी हाँ दोस्तों, retirement_benefit सभी पेंशन भोगियों का हक है, उसको मिलना ही चाहिए। retirement_benefit को केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकार नहीं रोक सकती है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कर्मचारियों पेंशन भोगियों को शानदार तोहफा देते हुए कहा है कि retirement_benefit को रोकना अवैध ही नहीं बल्कि पाप है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है देश भर के लाखों पेंशन भोगियों के लिए। जहां दोस्तों पेंशन भोगी सर्विस बुक में अपने नाम उपनाम को बदलवा सकते हैं, इसके लिए उनको अनुमति दी गई है। इसके साथ साथ उपनाम या सरनेम को भी ऐड कराने की अनुमति दी गई है। इसके साथ साथ पेंशन भोगी को अपने ऊपर आश्रित नॉमिनी का भी नाम बदलने की अनुमति है या नाम में कुछ करेक्शन है तो वे भी सुधरवा सकते हैं। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है, सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही बड़ा फैसला आया है। सरकारी कर्मचारी पेंशन भोगी पे मुकदमा अब दर्ज कराना होगा नहीं आसान। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर आ चुकी है कि सरकारी कर्मचारी पेंशन भोगी पे मुकदमा एफआईआर पुलिस कंप्लेन कराना अब आसान नहीं होगा। ये करने से पहले शासन की मंजूरी लेनी होगी। डायरेक्ट मुकदमा फाइल नहीं किया जा सकता है कर्मचारी पेंशन भोगी के ऊपर। वहीं दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ चुकी है फिक्स मेडिकल अलाउंस को लेकर। जी हाँ दोस्तों, फिक्स मेडिकल अलाउंस को लेकर बड़ी खबर आ चुकी है कि अब आपका फिक्स मेडिकल अलाउंस एक हज़ार रुपये से बढ़कर तीन हज़ार रुपये होगा। जी हाँ दोस्तों, नॉन सी एच एस एरिया में जो पेंशन भोगी रहते हैं तो उनको एक हज़ार रुपये फिक्स मेडिकल अलाउंस के रूप में मिलता है। लेकिन लेकिन दोस्तों बहुत ही जल्द इसको बढ़ाकर तीन हज़ार रुपये किया जाने वाला है। वही दोस्तों पैंसठ साल पे पाँच परसेंट, सत्तर साल पे दस परसेंट और पचहत्तर साल पे पंद्रह परसेंट पेंशन में बढ़ोतरी को लेकर बड़ी खबर आ चुकी है कि railway senior citizen welfare society ने एक पत्र राष्ट्रपति महोदय को लिखा है और मांग की है कि संसदीय समिति ने जो सिफारिश दिया था पैंसठ साल पे पेंशन में बढ़ोतरी करने का, उसको जल्द से जल्द लागू किया जाए। जी हाँ दोस्तों, जल्द से जल्द इसको लागू किया जाए और इसके लिए ऑर्डर जारी किया जाए। वही दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी और जल्द ही ऐसे में केंद्र सरकार इसके ऊपर जल्द ही फैसला ले सकती है और जल्द ही ऑर्डर जारी कर सकती है। वहीं दोस्तों बड़ी खबर आ चुकी है, 30 जून या फिर 31 दिसंबर को जो कर्मचारी पेंशन भोगी रिटायर हुए हैं तो उनको अब 1 जुलाई का नोशनल इंक्रीमेंट का फायदा दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, केंद्र सरकार ने ये मैटर व्यय विभाग के पास भेजा है और व्यय विभाग जल्द ही इसको लेकर सर्कुलर जारी करने वाला है। ऐसे में तीस जून को जो कर्मचारी रिटायर हो चुके हैं तो उनको पेंशनरी बेनिफिट के लिए एक जुलाई का इंक्रीमेंट का फायदा दिया जाएगा। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है पुरानी पेंशन को लेकर। जी हाँ दोस्तों, एक अक्टूबर को पूरे देश के सभी कर्मचारी और पेंशन भोगी एकजुट हो रहे हैं। दिल्ली के रामलीला मैदान पे एकजुट हो रहे हैं और अपनी मांगों को लेकर अपनी आवाज़ उठाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, पुरानी पेंशन बहाल करो। एक जनवरी 2004 के बाद जो कर्मचारी भर्ती हुए हैं तो सभी कर्मचारियों को पुरानी पेंशन मिलना चाहिए, उनका अधिकार है पुरानी पेंशन। उसी मांग को लेकर एक अक्टूबर को दिल्ली के रामलीला मैदान पर सभी कर्मचारी और पेंशन भोगी जुटने वाले हैं और अपनी लड़ाई लड़ने वाले हैं और, और केंद्र सरकार को मजबूर करने वाले हैं कि पुरानी पेंशन देश में बहाल करे। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है 2016 के पहले जो कर्मचारी रिटायर हुए थे तो उनका प्रमोशन अलग तरीके से किया गया। वहीं पे दोस्तों 2016 के बाद जो कर्मचारी रिटायर हुए तो उनका प्रमोशन अलग तरीके से किया गया। इस प्रकार से पेंशन का भेदभाव हो रहा है। 2016 के बाद जो कर्मचारी रिटायर हुए तो उनको ज़्यादा पेंशन मिली, लेकिन 2016 के पहले रिटायर कर्मचारियों को पेंशन कम मिली। इस प्रकार से पेंशन का भेदभाव हुआ, इसलिए यहाँ पे मांग की गई है कि 2016 के पहले जो रिटायर कर्मचारी पेंशन भोगी हैं तो उनकी भी पेंशन बढ़ाई जानी चाहिए। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है, पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने बहुत ही बड़ा फैसला सुनाया है, जिसमें कहा है कि 1 जनवरी 2016 से लेकर 30 जून 2021 तक का जो भी एरियर है वो पेंशन भोगियों को भुगतान करके दिया जाए। जी हाँ दोस्तों, राज्य सरकार ने इसको रोक लिया था, यानी कि उनका एरियर का भुगतान नहीं किया था। लेकिन दोस्तों अब बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने बूटा सिंह के मामले में बड़ा फैसला देते हुए उनको एरियर भुगतान करने का आदेश जारी किया है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है सितंबर महीने की पेंशन को लेकर। जी आज तो बहुत सारे पेंशन भोगियों की सितंबर महीने की पेंशन आज उनके खाते में जमा कर दी गई। जी हाँ दोस्तों, स्पर्श के द्वारा जिन पेंशन भोगियों की पेंशन निकलती है तो आज उनकी पेंशन उनके खाते में जमा कर दी गई है।
वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है डीए यानी कि महंगाई भत्ते को लेकर। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर आ चुकी है कि डीए का ऐलान चार तारीख को किया जाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि केंद्रीय कैबिनेट की बैठक चार तारीख को फिक्स कर दी गई है और चार तारीख यानी कि बुधवार को इसका ऐलान होने वाला है। तीन महीनों का एरियर पहले आपको मिल जाएगा, उसके बाद अक्टूबर महीने की सैलरी और पेंशन के साथ 46 परसेंट डीए का भुगतान किया जाएगा। पेंशन भोगियों के लिए एक अक्टूबर से लाइफ सर्टिफिकेट भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। जी हाँ दोस्तों, जो पेंशन भोगी 80 साल या उसके ऊपर है तो ऐसे पेंशन भोगी एक अक्टूबर से ही लाइफ सर्टिफिकेट भर सकते हैं। फेस ऑथेंटिकेशन के माध्यम से घर पे बैठे ही लाइफ सर्टिफिकेट भरा जा सकता है। इसके साथ साथ जो 80 साल के नीचे के पेंशन भोगी हैं तो उनके लिए एक नवंबर से लाइफ सर्टिफिकेट भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इसके साथ ही साथ यहाँ पे भारत सरकार ने एक अलर्ट जारी किया है सभी पेंशन भोगियों के लिए, जिसमें कहा है कि है कि लाइफ सर्टिफिकेट भरने के नाम पे साइबर अपराधी पेंशन भोगियों को ठग सकते हैं। ऐसे में अगर आपके फ़ोन पे किसी अननोन नंबर से कॉल आता है या मैसेज आता है तो उसका रिप्लाई ना करें। साइबर अपराधी पेंशन भोगियों को ठगने के नए नए तरीके ईजाद कर रहे हैं। आपको को फ़ोन करेंगे, आपका डेटा उनके पास रहता है, जिससे कि आप उनके झांसे में आ जाएंगे और अपने मोबाइल का ओटीपी आप उनको दे देंगे। ऐसे में दोस्तों यहाँ पे भारत सरकार ने कहा है कि ओटीपी किसी भी हालत में किसी को नहीं देना है और कोई भी अननोन नंबर को आपको स्वीकार नहीं करना है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ चुकी है देश भर के लाखों पेंशन भोगियों के लिए, जिनकी पेंशन एसबीआई बैंक से निकलती है तो ऐसे पेंशन भोगी अपने नॉर्मल अकाउंट खाते को डीएसपी अकाउंट खाते में चेंज करा ले। इसके लिए एसबीआई ने एक इंपॉर्टेंट सर्कुलर जारी किया है और कहा है कि अगर आपको फ़ायदा लेना है तो आप अपने नॉर्मल पेंशन अकाउंट को डीएसपी अकाउंट में चेंज करा सकते हैं और ढेर सारे फ़ायदे ले सकते हैं।